अगर आप Samsung user हैं दिन आपके लिए बहुत अच्छी बात है कि आप एक simple से mod से जो है अपने volume panel के look completely change कर सकते हैं और उसमें काफी अच्छी sound effect भी पासेते हैं जिसके अंदर आपको equalizer के भी options मिल जाते हैं जिनको आप easily enable कर सकते हैं Dolby, Atmos को यहां से enable, disable कर सकते हैं और जो भी settings आप equalizer में करना चाहें उसको easily कर पाते हैं और काफी अलगलग colors के आपको यहां पे इसके अंदर layout भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं जिसको आप simply एक application के थुरू जो है अपने phone के अंदर use कर सेते हैं जैसे कि आप देख पारे होंगे कुछ इस तरीका आपको जो है आप volume panel जो है यहां पे देखने को मिलता है तो इस option को enable करने के लिए सिर्फ आपको जो है good lock application को download करना है उसकी family option में जाएंगे वहां आपको एक option में देखने को मिलता है sound assistant आप उसको download करके अपने phone के अंदर जो है good lock application में इंस्टॉल कर लिए और जैसी आप open करेंगे आपको इसको फस्ट option है volume panel theme इसको enable कर दीजिए उसके बाद आपको इसके अंदर काफी सारे layout के option मिलते हैं कि आपको right में टगना है कि left में अगर आप left में करेते हैं अब देखिए आपका जो layout है वह आपको left side में यहाँ पर देखने को मिलता है आप इसके colors को change करते हैं कौन सा color आपको चाहिए आप उसको setup कर लिए सपोर्ज आपको yellow चाहिए तो yellow theme में आपको देखने को मिल जाएगा यह सब नए features आपको इसके थूर यहां से देखने को मिलते हैं उसके बाद कुछ और चीजह मिल जाते हैं जिसे control media volume को आपको option मिल जाता है इसके इंदर जिसको आप इनेबल कर सकते हैं individual app polymes मिल जाती है हर application जो volume होते हैं उसके आप individual उसके settings कर सकते हैं आप जो है step volume को यहां पर कम जायदा कर सकते हैं उनका step होते हैं आपके volume के steps उनको यहांसे manage कर सकते हैं यहां फो सारी नेट पैटन के नहीं सक आप यहांपे कफी सारी जो वाइब्रेशन के पैटन से उनको को यहां पे enable को option मिलता है अगर आप mono audio चाहते हैं तो आपको mono audio का भी option इसके अंदर मिल जाता है इवन अगर आप इसकी sound quality and effects में जाएं तो आप equalizer को यहां से भी manage करते हैं Dolby Atmos को enable या disable आप कर सकते हैं अब उसके बाद जो है volume panel जो है आपको कुछ इस तरह का यहां पर देखने को मिलेगा इस पे टैप कीजिए यहां से आप के equalizer में जा सकते हैं और इसको सारी जोगों यहां पर मैनेज कर सकते हैं कि आपको किस तरह कर जाएगे base effect चाहिए travel चाहिए जिस ताब से आपको manage करना है उनको कर लीजिए अगर आपको लगता है आपको कुछ और तरीक से कस्टमाइज करना है तो आप उसको भी करता हूँ आपको आज काई वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज चैनल को सपोर्ट जरू किजिएगा साथ जाथ वीडियो को like, comment और share करना मत भूरिएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए take care and bye bye